16 संस्कार की व्यवस्था में आज हम तृतीय संस्कार की बात करेंगे। अब तक हमने गर्भाधान संस्कार और पुंसवन संस्कार की बात करी और उसके विषय में संपूर्ण जानकारी हमने प्राप्त करी। आज तृतीय संस्कार है सीमंतोन्नयन संस्कार। यह संस्कार क्यों संपादित होता है, इसकी क्या विधि है, संपूर्ण जानने के लिए मेरे साथ आप पूरे वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। सीमंतोन्नयन का मतलब यही है कि यानी सीमंत, सीमंतोन्नयन का सीधा सा मतलब है कि बच्चे के बौद्धिक का यानी मस्तिष्क का उन्नयन, यानी मस्तिष्क के विकास के लिए यह संस्कार किया जाता है। माता के गर्भ में, कोख में जब बच्चा रहता है तो माता की ही संपूर्ण जिम्मेदारी होती है, माता के ऊपर ही संपूर्ण निर्भरता रहती है कि उस बच्चे की शारीरिक और बौद्धिक विकास माता के ऊपर ही जो है संपूर्ण निष्पादित करता है। तो इसी विषय में हम बात करते हैं कि सीमंतोन्नयन हेतु जो शुभ नक्षत्र, तिथि, वार जो है वो इस प्रकार है। नक्षत्र जो है वह मृगशिरा, पुनर्वसु, पुष्य, हस्त, मूल और श्रवण। सीमंतोन्नयन हेतु शुभ तिथि है शुक्ल पक्ष की द्वितीय, तृतीया, पंचमी, सप्तम, दशम, एकादश और त्रयोदशी। वार जो है वो रविवार, मंगलवार और गुरुवार। इसके लिए लग्न प्रथम, तृतीय, पंचम, सप्तम, नवम और एकादश। मास जो है गर्भधारण से छठवें या आठवें मास में यह संपन्नता की जाती है। ध्यान रखिएगा, गर्भस्थ जो शिशु होता है उसके छठवें या आठवें मास में यह संस्कार हम संपादित करते हैं। सीमंतोन्नयन का अर्थ है मस्तिष्क का उन्नयन, अर्थात मस्तिष्क का विकास। पुंसवन संस्कार गर्भस्थ शिशु के शारीरिक एवं मानसिक विकास का संस्कार है। यह विवाह के पश्चात प्रथम गर्भ के अवसर पर, ठीक है ना, ये सीमंतोन्नयन संस्कार जो है ये प्रथम अवसर पर ही करणीय संस्कार है। इसमें गर्भिणी स्त्री के केशों यानी केशों को संवारा जाता है। इस संस्कार के माध्यम से जो है उनके केशों को संवारा जाता है। गणेश मातृका, नांदी श्राद्ध, पुण्याहवाचन, नवग्रह आदि पूजन के पश्चात जो है पति स्वभार्या के केशों को गुल्लर के कच्चे फलों या गुच्छा या कुशा साही के कांटे लेकर अथवा आधुनिक काल की जो कंघी है वो लेकर के उनके बालों को संवारता है और संवारता हुआ यह मंत्र बोलता है, अयभूर्जस्वतो वृक्ष ऊर्ध्वेव फलिनी भव अथवा अथवा ओम वीरसुस्त्वं भव, जीवसुस्त्वं भव, ओम जीव पत्नी त्वं भव। इस प्रकार से यह सीमंतोन्नयन संस्कार निष्पादित किया जाता है। इसी प्रकार से हम जो है पूरे 16 संस्कारों की विधियां, उसके जो क्रम है, उसके आ, क्या कारण है करने के, वो सारी जानकारियां हम आपको प्रेषित करेंगे। तो हमारे साथ बने रहिए और वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर करके सभी को यह जानकारी प्रदान करवाएं, क्योंकि आज हमारे समाज के अंदर किसी को भी यह जानकारियां नहीं है कि हमारे 16 संस्कार हमारे जीवन में क्या भूमिका निभाते हैं। जय जानकीनाथ।